आप नेता बोलते थे मैं सुन रहा था मुलाइम सिंगादर ने बोल ले ते मेरे साथी हैं बरसों तक समाज बाद या अंदोलन में नरे कि नो महिना में तो बच्चा पैदा हो जाता है वह नहीं कहा कितनी बे वह ग्यानिक बात कर रहे हैं यह तो बेग्यानिक था है प्रकिर् इस सरकार का 9 महिना हुआ 10 महिना हुआ सरकार पैदा हुई आप क्या सोचते हो आप क्या सोचते हो इसलिए आप से मेरी बिनम्र प्रार्थना है कि संभलो आपने बनाया ना मैं आज भी कहता हूं अगर मेरे गाउं के किसी को उठावे आख में पट्टी बांदे हिंदुस्तान के कहीं भी उडिसा हो बंगाल हो कहीं हो किसान को लावे गामे आख पर पट्टी बांदे और एक बार इंडिया गेट पर उसकी आख को खोल दे उसको लगेगा कि हम स्वर्ग में चले आए कि बैकुंठ में चले आए कि इतना काय अंतर है, मैं उन्हें सो सथातर मेमेल बनके आया, इंडिया गेर के किनारे पैदल टहल था एक बड़ी गारी में, एक बड़ा कुत्ता जा रहा था, उग अपने मुह को निकाल के जी लपलपाते जा रहा था, मैं गांका आजमी खराओ के सोचने लगा, कुत्ता अमलेट के कर रहे आया है, तुझसे मैं सवभा की साली हूँ, देख, मैं ठंड गरमगारी में बैठा हूँ, केक खाता हूँ, अमलेट कटलेट खाता हूँ, घदे पर सोता हूँ, तुमने देखा हिंदूस्तान, तुमसे अच्छा मैं हूँ, उस दिन मुझे लगा कि इस हि जिन्दगी जी के रहे हैं, और मुझे उस जिन्दगी से भी बत्तर जिन्दगी जिलाने वाले कोई नहीं है, आप हैं, राज किया आपने, मैं आंदोलन किया, जेल में गया, जेल में सराया, आज भी पुरवाहबा चलती है, तो आपके पुलिस की लाठी से जो हड़ी में चोट है, वो कोई नहीं दर्द करने लगता है, तब मुझे मुझे ऐसा इहसास होता है, कि जिस राज में मुझे इतना कश्ट मिला था, अगर मेरा बस चले, तो उस राज को सदा सर्वदा के लिए हिंदूस्तान से उखार के, अगायाज में जाके पिंडदान कर दूँ जो रख दिया, जो गाउं में बसने वाले थे, वो बीड़ा सीदा समला साथ थे, और घटके हो गए, अरसर दमसला जीरो आठ, 14% गाउं के लोग गायब हो गए, कहां गायब हो गए, गायब हो के कहां गए, आपके यहां, दिल्ली में, दिल्ली में फुटपाग पर सोते हैं, पेर के नीचे सोते हैं, पेर के नीचे जनमते हैं, बलते हैं, बरते हैं, पेर के नीचे साधी करते हैं, होनी मून बनाते हैं, वहीं फिर बच्चा पैदा करते हैं, पेर के नीचे ही अपना पड़िवार बसाते हैं, हमारे बच्चे को लाया, हाथ में रिक्सा थमाया, ठेल से मजदूर किया कुट्टे के जैसे जिनकी जीने के हमारे हमको मजबूर कर दिया और उपर से आप बताते हैं कि हम आप तुम्हारे लिए क्या दे दिया फूट सिकूरूटी दे दिया फूट सिकूरूटी दाना उपजावे धान उपजावे हम गेहूब जावे हम अनाज ह हुआ है घरीभी का उपहास है हमारी निर्धनता है हुए ईक किलो यौन ले चावल देते हैं एक महीडा हो विधा परसेंट को क्या यही बजट बनाते थे ना मैं उसी को कहता हूं यही आपका अखरा गरीबी चाबल गेहूं खाए 87% हम को कहो गरीबी की रेखा के नीचे है 26% कविड़ा बाचे आखिन लेखा पंडित बाचे पोथिन लेखा हम तो आख से जो देखते हैं वो बोल रहे हैं